Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे online channel Aaradhya RAS academy में। दोस्तों, राजस्थान में आयोजित विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए दोस्तों राजस्थान के इतिहास से संबंधित टॉप इंपोर्टेंट क्वेश्चनों की सीरीज स्टार्ट की गई थी, जिसमें अपन ने मेवाड़ के इतिहास के दोस्तों 440 प्रश्न पढ़ लिए थे और दोस्तों चौहानों के इतिहास से संबंधित अपन ने 100 प्रश्न पढ़ लिए थे। ठीक है, तो दोस्तों चौहानों का इतिहास अपना चल रहा था टॉप ढाई सौ प्रश्नों का, जिसमें से 100 प्रश्न कंप्लीट हो गए हैं। आज 101 से लेके 150 प्रश्न तक अपन इसमें पढ़ेंगे। तो दोस्तों Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करें। अगर आपने पिछले 540 प्रश्न नहीं देखे हैं तो आप प्ले लिस्ट में जाइए, वहां पे आपको फोल्डर मिल जाएगा राजस्थान का इतिहास प्रश्नोत्तरी के नाम से, तो आप वहां जाके सारी की सारी क्लासें हैं वो जरूर देखें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं 101 नंबर प्रश्न। इसमें देखिए, चौहानों को माउंट आबू पर महर्षि वशिष्ठ के अग्निकुंड से उत्पन्न होने का सिद्धांत का प्रतिपादन करने वाले दोस्तों इतिहासविद थे, तो वो कौन थे? यानी कि दोस्तों महर्षि वशिष्ठ ने आबू पर्वत पर दोस्तों जो अग्निकुंड यज्ञ किया था, ठीक है, ये किया था या नहीं किया था? तो दोस्तों यहाँ पे जो जिस जिसने ये कहा है कि वहां पर किया था यज्ञ, ठीक है, और उसमें से दोस्तों चार जातियां निकली थी उस अग्निकुंड में से, कौन कौन सी? तो परमार, प्रतिहार, चालुक्य और चौहान, ये चार जातियां दोस्तों उस यज्ञ अग्निकुंड से उत्पन्न हुई थी, महर्षि वशिष्ठ के अग्निकुंड से। तो ये किसने कहा है कि ये बिल्कुल सत्य बात है? प्रतिपादन करने वाले जो इतिहासकार थे वो कौन कौन थे? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? तो देखिए, कवि सूर्यमल मिश्रण ने भी ये बात सत्य माना है, मोनो नैणसी ने भी सत्य माना है और कवि चंद्रबरदाई ने भी ये सत्य माना है। तो ये तीनों के तीनों ने कहा है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उक्त सभी, डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, दोराई के युद्ध में पराजित दारा शिकोह को कौन सा दुर्ग में रखा गया था? तो दोस्तों धर्मत और दोराई के दो युद्ध हुए थे, ये मुगल उत्तराधिकारी संघर्ष था। ठीक है, दोराई का युद्ध है ये औरंगजेब और दारा शिकोह के मध्य हुआ था और धर्मत में भी ये दोनों ही थे। ठीक है, तो दोराई के युद्ध में दोस्तों औरंगजेब जीत गया था और दारा शिकोह हार गया था। और दारा शिकोह को दोस्तों, हाँ, दारा शिकोह हारने के पश्चात दोस्तों औरंगजेब ने दारा शिकोह को कैद कर लिया था और कहाँ पर रखा था? तो काकनबाड़ी के किले में रखा था दोस्तों, काकनबाड़ी के दुर्ग में रखा था। तो सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है 103 नंबर प्रश्न है, नाडोल का चौहान वंश आगे चलकर चलकर किस राज्य में विलीन हो गया? तो दोस्तों नाडोल का चौहान वंश है वो आगे चलकर किस राज्य में विलीन हो गया? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों जालोर के चौहान वंश में दोस्तों ये जाके विलीन हो गया। सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा।
नेक्स्ट है, आगे चलते हैं। तो देखिए गोविंद राज को रणथंभौर की जागीर किसने प्रदान की थी? गोविंद राज को रणथंभौर की जागीर किसने प्रदान की थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें कौन सा? तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने। ठीक है, गोविंद राज को रणथंभौर की जागीर है वो दोस्तों कुतुबुद्दीन ऐबक ने प्रदान की थी। तो इसमें ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, आगे देखिए, रणथंभौर के चौहान रणथंभौर के चौहान वंश का संस्थापक कौन था? रणथंभौर के चौहान वंश का संस्थापक है कौन था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है गोविंद राज था। ठीक है, तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। ये पृथ्वीराज चौहान तृतीय का पुत्र था दोस्तों गोविंद राज। नेक्स्ट है, रणथंभौर के चौहान वंश का सबसे प्रतापी शासक कौन था? तो सबसे प्रतापी शासक है वो कौन था? तो वो था दोस्तों इसमें राणा सॉरी हमीरदेव सिसोदिया, सॉरी हमीरदेव चौहान। ठीक है, हमीरदेव चौहान है। ये रणथंभौर के चौहान वंश का सबसे प्रतापी शासक था और इसी के समय दोस्तों आप सभी को पता है अलाउद्दीन खिलजी ने आक्रमण किया था रणथंभौर पर और रंगदेवी के नेतृत्व में जो जोहर किया गया था। ठीक है, तेरह सौ एक ईस्वी में। नेक्स्ट है, आगे देखिए 107 नंबर प्रश्न, रणथंभौर पर किस चौहान शासक के समय दिल्ली के सुल्तान इल्तुतमिश ने आक्रमण किया था जिसे उसने विफल कर दिया था? रणथंभौर पर किस चौहान शासक के समय दिल्ली के सुल्तान इल्तुतमिश ने आक्रमण किया था जिसे उसने विफल कर दिया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है वीर नारायण। ठीक है, सी नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 108 नंबर प्रश्न, चौहान शासक अजयराज ने अपनी कौन सी रानी का नाम सिक्कों पर अंकित करवाया था? तो दोस्तों आप सभी को पता है कि 1113 ईस्वी में अजमेर नगर की स्थापना की गई थी। किसके द्वारा? तो अजय राज के द्वारा दोस्तों ये स्थापना की गई थी। अजय राज ने दोस्तों अपने पत्नी के नाम पे और अपने ही नाम पर सिक्के चलाए थे। श्री अजय देव नाम से भी सिक्के चलाए थे और अपनी पत्नी के नाम से दोस्तों क्या नाम था? तो सोमलवती नाम था। ठीक है, तो सोमलवती या सोमलेखा के नाम से इन्होंने सिक्के चलवाए थे। ठीक है, तो इसमें डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, पृथ्वीराज तृतीय ने बंडानको का दमन कब किया था? पृथ्वीराज चौहान ने बंडानको का दमन कब किया था? तो दोस्तों बंडानक एक जाति थी जो दोस्तों पंजाब क्षेत्र से आई थी। तो ये बंडानको का दमन है ये कब किया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों ग्यारह सौ बयासी ईस्वी में। तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। महोबा का युद्ध हुआ था दोस्तों, ठीक है, महोबा का। तो इसमें बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, चौहान शासक अजयराज ने अपना उत्तराधिकारी किसे बनाया? तो दोस्तों अपना उत्तराधिकारी है ये किसे बनाया था अजयराज ने? तो वो बनाया था दोस्तों अर्णोराज को, जिसने आना सागर झील का निर्माण करवाया था और पुष्कर में वराह मंदिर का निर्माण करवाया था। किसने? अर्णराज, अर्णोराज ने, ठीक है। और अर्णोराज को दोस्तों अपना उत्तराधिकारी बनाया था अजयराज ने। नेक्स्ट है, किस चौहान शासक को दोस्तों दुर्लभ्य मेरू कहा जाता है? किस चौहान शासक को दुर्लभ्य मेरू कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है दोस्तों दुर्लभ राज द्वितीय को। तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, अजमेर के चौहान वंश का अंतिम शासक कौन था? अजमेर के चौहान वंश का अंतिम शासक कौन था? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है इसमें पृथ्वीराज तृतीय। ठीक है, पृथ्वीराज तृतीय ये दोस्तों अजमेर के चौहान वंश का अंतिम शासक था। उसके बाद में दोस्तों इनका पुत्र है गोविंदराज, उन्होंने दोस्तों रणथंभौर में जाके चौहान वंश की स्थापना की थी अलग से। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पृथ्वीराज तृतीय, बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, पृथ्वीराज तृतीय का प्रधानमंत्री कौन था? तो दोस्तों पृथ्वीराज तृतीय का प्रधानमंत्री का नाम है वो है कदम्बवास। क्या नाम है? कदम्बवास। तो इसमें ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, पृथ्वीराज रासो ग्रंथ किसके द्वारा रचित है? पृथ्वीराज रासो ग्रंथ किसके द्वारा रचित है? तो ये ग्रंथ है दोस्तों किसके द्वारा? तो चंद्रबरदाई के द्वारा रचित है। ए नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीसल सागर झील व बीसलपुर नाम नामक ग्राम किसने बसाया था? बीसलपुर झील व बीसलपुर नामक ग्राम किसने बसाया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों विग्रहराज चतुर्थ। बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, कान्हड़ देव था। तो दोस्तों कान्हड़ देव क्या था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा यह दोस्तों जालोर का शासक था कान्हड़ देव। ठीक है, तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। और इन्हीं के समय दोस्तों अलाउद्दीन खिलजी ने आक्रमण किया था। नेक्स्ट है, आगे देखिए, पृथ्वीराज विजय नामक ग्रंथ की रचना किसने की थी? पृथ्वीराज विजय नामक ग्रंथ की रचना किसने की थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है जयानक ने की थी दोस्तों पृथ्वीराज विजय की रचना। नेक्स्ट है, प्रसिद्ध विद्वान सोमदेव किसका दरबारी था? तो दोस्तों प्रसिद्ध विद्वान सोमदेव है ये किसका दरबारी था? तो ये दोस्तों विग्रहराज चतुर्थ का दरबार दरबारी था। ठीक है, ये भी आपको इसमें याद रखना है, सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, विग्रहराज द्वितीय ने अपनी कुलदेवी आशापुरा माता के मंदिर का निर्माण कहाँ करवाया था? विग्रहराज द्वितीय ने अपनी कुलदेवी आशापुरा माता के मंदिर का निर्माण कहाँ करवाया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है बड़ोच गुजरात में दोस्तों विग्रहराज द्वितीय ने अपनी कुलदेवी आशापुरा माता का मंदिर का निर्माण करवाया था। कहाँ पर? बड़ोच गुजरात में। ठीक है, नेक्स्ट है 120 नंबर प्रश्न है, गोरी द्वारा यानी कि मोहम्मद गोरी द्वारा पृथ्वीराज तृतीय को सिरसा के समीप गिरफ्तार कर मारने का उल्लेख किस ग्रंथ में मिलता है? तो दोस्तों काफ़ी कहते हैं कि पृथ्वीराज चौहान को दोस्तों वहाँ पे लेके गए मोहम्मद गोरी अपने साथ लेके गया, वहाँ पे उसकी आंखें फोड़ दी, फिर उसने दोस्तों तीर चलाया, ऐसे मार दिया। ऐसी जानकारी है जो अपन पढ़ते हैं। ये सिर्फ जानकारी अपन दोस्तों इनका जो पृथ्वीराज चौहान तृतीय का मित्र था चंद्रबरदाई, चंद्रबरदाई की पुस्तक में ही मिलता है ये सब चीज़ें, ठीक है। बाकी अन्य सारी चीज़ें हैं, उन चीज़ों के अंदर ये जानकारी मिलती है कि पृथ्वीराज चौहान को सिरसा के समीप गिरफ्तार कर लिया था और तुरंत वहीं पर मार दिया था, ठीक है। तो दोस्तों अब कुछ भी इसमें सत्य मान सकते हैं अपन, कुछ भी, क्योंकि अलग-अलग किताबों में अलग-अलग दे रखा है, लेकिन यहाँ पे जो उल्लेख दे रखा है मारने का, सिरसा के समीप ही गिरफ्तार करके मोहम्मद गोरी ने पृथ्वीराज चौहान तृतीय को मार दिया था, तो ये जानकारी है। ये दोस्तों अपन को किस में मिलता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा, देखिए पृथ्वीराज रासो, ये गलत दे रखा है दोस्तों यहाँ पे, ठीक है, ये गलत दे रखा है क्योंकि चंद्रबरदाई, क्योंकि दोस्तों चंद्रबरदाई, ठीक है, चंद्रबरदाई तो इनका मित्र था और इसी में दोस्तों ये दिया हुआ है कि पृथ्वीराज चौहान है वो वहाँ पे आंखें आंखें फोड़ दी थी, ठीक है। बाकी चीज़ें मैं आप, आप, आपको थोड़ी देख के बताता हूँ कि क्या है इसमें ऐसी चीज़ें। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है ताज उल मवासिर, ठीक है, ताज उल मवासिर, ये हसन निजामी की दोस्तों पुस्तक है, ठीक है, इसमें ये जानकारी मिलती है। तो बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 121 नंबर प्रश्न है, राजस्थान की पहली महिला प्रशासिका व संरक्षिका किसे माना जाता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों किसे, तो कपूरी देवी को माना जाता है, ठीक है, तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये पृथ्वीराज चौहान की माता का नाम था दोस्तों ये कर्पूरी देवी। नेक्स्ट है, किस चौहान शासक ने चालुक्य शासक मूलराज प्रथम को पराजित किया था? किस चौहान शासक ने चालुक्य शासक मूलराज प्रथम को पराजित किया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों विग्रहराज द्वितीय ने। तो इसमें भी डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। और क्या काम किया था? तो दोस्तों इन्होंने अपनी आशापुरा माता जो इनकी कुलदेवी है, इनका मंदिर का निर्माण करवाया था बड़ौच गुजरात में, ठीक है, ये भी आपको इसमें याद रखना है। नेक्स्ट है, चौहान वंश का संस्थापक कौन था? तो दोस्तों चौहान वंश का संस्थापक था वासुदेव, वासुदेव चहमान, ठीक है, या वासुदेव चौहान। तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, तराइन का द्वितीय युद्ध कब लड़ा गया था? तो दोस्तों ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में तराइन का द्वितीय युद्ध लड़ा गया था। नेक्स्ट है, अढ़ाई दिन के झोपड़े में वर्तमान में किस संत का उर्स लगता है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कि अढ़ाई दिन का झोपड़ा, ठीक है, इसका निर्माण दोस्तों कुतुबुद्दीन ऐबक ने करवाया था और इस झोपड़े में दोस्तों वर्तमान में किस संत का उर्स लगता है? तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों पंजाब शाह का उर्स इसमें लगता है। ए नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों ये अढ़ाई दिन के झोपड़े का जो निर्माण करवाया था ये पहले एक संस्कृत पाठशाला थी और उसका नाम था दोस्तों कंठवरण, ठीक है। उस संस्कृत पाठशाला को तोड़वाकर ये अढ़ाई दिन के झोपड़े का निर्माण करवाया था कुतुबुद्दीन ऐबक ने, ठीक है। तो यहाँ पे पंजाब शाह का मेला लगता है। नेक्स्ट है, आगे देखिए, हर्षनाथ अभिलेख नौ सौ तिहत्तर ईस्वी किसके समय का है? हर्षनाथ अभिलेख नौ सौ तिहत्तर ईस्वी किसके समय का है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ये है दोस्तों विग्रहराज द्वितीय के समय का, ठीक है। तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, ललित विग्रहराज नाटक के रचयिता सोमदेव किस चौहान शासक के दरबारी कवि थे? ललित विग्रहराज नाटक के रचयिता सोमदेव किस चौहान शासक के दरबारी कवि थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वह है विग्रहराज चतुर्थ। डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, आगे देखिए 128 नंबर प्रश्न है, इतिहास में अपनी वीरता, शौर्य एवं बलिदान के कारण प्रसिद्ध आला व उदल किस शासक के सेनानायक थे? वीर सेना वीर सेनानायक थे, यानी कि आला और उदल दोस्तों किस शासक के वीर सेनानायक थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है ये दोस्तों परमर्दी देव के, यानी कि चंदेल शासक था परमर्दी देव, इसके वीर सेनानायक थे दोस्तों ये, ठीक है। तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, आगे देखिए, पृथ्वीराज चौहान के अनुसार राजपूतों की उत्पत्ति हुई। तो दोस्तों राजपूतों की जो उत्पत्ति है ये पृथ्वीराज रासो के अनुसार पूछी गई है, तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों अग्निकुंड से उत्पत्ति हुई है। और पृथ्वीराज रासो सॉरी पृथ्वीराज रासो है ये किसके द्वारा लिखी गई थी? तो दोस्तों चंद्रबरदाई के द्वारा, और चंद्रबरदाई ने इस मत का प्रतिपादन किया है। जैसे अपना पहला ही पहला प्रश्न था, सेम टू सेम। नेक्स्ट है 130 नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए पृथ्वीराज तृतीय ने पाहोबा के शासक परमर्दी देव को ग्यारह सौ बयासी ईस्वी में कौन से युद्ध में पराजित किया था? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा इसका, वो है तुमुल का युद्ध, ठीक है। तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए, चौहानों का प्रथम स्वतंत्र शासक किसे माना जाता है? तो दोस्तों किसे माना जाता है? तो ये सिंहराज को माना जाता है दोस्तों, ठीक है। सिंहराज चौहानों का प्रथम स्वतंत्र स्वतंत्र शासक था। नेक्स्ट है, सूफी संत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती किसके शासनकाल में राजस्थान आए थे? तो ये राजस्थान आए थे दोस्तों किसके समय? तो पृथ्वीराज चौहान तृतीय के समय आए थे, ठीक है। ये ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती भारत। नेक्स्ट है, राजस्थान का प्रथम चौहान राज्य था तो वो था दोस्तों कौन सा? तो वो था शाकंभरी। ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, पृथ्वीराज तृतीय के भाई हरिराज ने दिल्ली विजय के लिए किसे नियुक्त किया था? पृथ्वीराज तृतीय के भाई हरिराज ने दिल्ली विजय के लिए किसे नियुक्त किया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों जेतर को। ठीक है, तो डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, अकबर राजपुताना में अपने अधीन रियासतों पर किस सूबे में, किस सूबे से नियंत्रण रखता था? यानी कि कौन से एक जगह से सब जगह नियंत्रण रखता था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अजमेर से। तो इसमें ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, सोमेश्वर किसका पुत्र था? तो दोस्तों सोमेश्वर है ये अर्णोराज का पुत्र था। डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, चौहान राज्य के प्रारंभिक केंद्र शाकंभरी की राजधानी क्या थी? चौहान राज्य के प्रारंभिक केंद्र शाकंभरी की राजधानी क्या थी? तो वो थी दोस्तों इसमें अहिछत्रपुर, यानी कि सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है 138 नंबर प्रश्न है, निम्न में से कौन सा एक स्रोत चौहान काल के बारे में जानकारी नहीं देता? निम्न में से कौन सा एक स्रोत चौहान काल के बारे में जानकारी नहीं देता? तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है इसमें कौन सा? तो घटियाला अभिलेख, बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, जयानक भट्ट, विद्यापति गौड़, वागीश्वर, जनार्दन, विश्वरूप, पृथ्वी भट्ट आदि किसके दरबारी विद्वान थे? तो दोस्तों ये विद्वान थे पृथ्वीराज तृतीय के। ठीक है, तो इसमें ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 140 नंबर प्रश्न है, अजमेर में संस्कृत कंठाभरण नामक संस्कृत पाठशाला के स्थान पर ढाई दिन के झोंपड़े का निर्माण किसने करवाया था? तो दोस्तों मैंने आपको बताया था कि पहले दोस्तों संस्कृत पाठशाला थी और उसका नाम था दोस्तों कंठाभरण। ठीक है, तो इस कंठभरण संस्कृत पाठशाला को तोड़वाकर ढाई दिन के झोंपड़े का निर्माण करवाया था कुतुबुद्दीन ऐबक ने। तो इसमें ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, बिजोलिया शिलालेख के अनुसार सांबर के, सांबर का निर्माण किसने करवाया था? बिजोलिया शिलालेख के अनुसार सांबर का निर्माण किसने करवाया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है वासुदेव चौहान ने करवाया था। डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, आगे देखिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, पृथ्वीराज तृतीय चाहमान वंश का अंतिम शासक था, बिल्कुल सही है, यानी कि पृथ्वीराज चौहान है। देखो चौहान वंश को ही चाहमान वंश बोलते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे पृथ्वीराज चौहान है, ये चौहान वंश का अंतिम शासक था, बिल्कुल सही है। अहिछत्रपुर नागौर चौहानों की प्राचीनतम राजधानी थी, ये भी इसमें बिल्कुल सही है। आगे देखो विग्रहराज चतुर्थ ने तारागढ़ का निर्माण करवाया था, तो ये दोस्तों इसमें गलत हो जाएगा। अजय राज ने दोस्तों तारागढ़ का निर्माण करवाया था। ठीक है, तीसरा नंबर का ऑप्शन गलत कथन है, तो अपना राइट आंसर भी तीसरा नंबर ऑप्शन हो जाएगा सी नंबर। ठीक है, चौ सपादलक्ष चौहानों का मूल स्थान माना जाता है, ये इसमें बिल्कुल सही बात है। आगे देखिए दोस्तों, एक सौ तियालीस नंबर प्रश्न है, अलाउद्दीन खिलजी की निम्नांकित विजयों को कालक्रमानुसार व्यवस्थित करें। तो दोस्तों कालक्रमानुसार अपने को व्यवस्थित करना है। तो देखिए सबसे पहले, सबसे पहले दोस्तों आक्रमण किया था किस पर? तो रणथंभौर पर आक्रमण किया था 1301 ईस्वी में और अलाउद्दीन खिलजी जीत गया। यहाँ पे विजयों का बात की गई है दोस्तों, यानी कि जीता हुआ की बात की गई है, ठीक है। अगर इसमें ऐसे लिखा होता कि अलाउद्दीन खिलजी की दोस्तों, अलाउद्दीन खिलजी के आक्रमण का सही कालक्रमानुसार बताइए, तो दोस्तों यहाँ पे देखिए जो जालोर है ये पहले आ जाएगा, सिवाना बाद में आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि 1305 ईस्वी में दोस्तों जालोर पर आक्रमण किया गया था, लेकिन दोस्तों जीत नहीं पाया था। फिर 1308 ईस्वी में सिवाना पर आक्रमण करके इसको जीता था। फिर 1311 में वापस जालोर पर आक्रमण किया था, तब जीता था, ठीक है। तो अपने को इसमें बताना है 1301 में तो रणथंभौर जीत लिया था, 1303 में चित्तौड़ जीत लिया था, 1308 में सिवाना जीत लिया था और 1311 में दोस्तों जालोर जीत लिया था। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा 1 3 4 2, ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, पुष्कर में वराह मंदिर का निर्माण करवाने वाला शासक था, तो वो कौन था? तो दोस्तों मैंने आपको बताया था कि अर्णोराज ने पुष्कर में वराह मंदिर का निर्माण करवाया था और आना सागर झील का भी निर्माण करवाया था। नेक्स्ट है, किस चौहान शासक को कवि बांधव या कटी बांधु, कटी बंधु कहा जाता है? तो ये कहा जाता है दोस्तों किसे? तो विग्रहराज चतुर्थ को कहा जाता है। सी नंबर का ऑप्शन इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, वासुदेव ने शाकंभरी के चौहान राजवंश की स्थापना कब की थी? तो ये की थी दोस्तों पाँच सौ इक्यावन ईस्वी में दोस्तों चौहान वंश की स्थापना की थी। नेक्स्ट है, पृथ्वीराज चौहान तृतीय कब शासक बना? तो दोस्तों पृथ्वीराज चौहान तृतीय है, ये शासक कब बना था? तो ग्यारह सौ सतहत्तर, ग्यारह सौ सतहत्तर ईस्वी में दोस्तों पृथ्वीराज चौहान है वो शासक बना था। नेक्स्ट है, अजमेर का संस्थापक कौन था? तो दोस्तों अजमेर का संस्थापक था कौन? अजयराज चौहान। ग्यारह सौ तेरह ईस्वी में इन्होंने अजमेर की स्थापना की थी। नेक्स्ट है, पृथ्वीराज विजय के लेखक हैं, तो दोस्तों पृथ्वीराज विजय के लेखक हैं कौन? तो जयानक भट्ट। तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, तराइन वर्तमान में कौन से राज्य में स्थित है? तो दोस्तों कौन से राज्य में स्थित है? तो ये दोस्तों वर्तमान में हरियाणा में स्थित है तराइन, ठीक है। तो इसका डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। मित्रों ये अपने 150 क्वेश्चन है, ये चौहान वंश के टॉप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वो समाप्त हो चुके हैं। कल अपन एक सौ इक्यावन से लेके 200 तक पढ़ेंगे, ठीक है दोस्तों। अब देखिए 150 प्रश्न तो अपने किसके हो गए, चौहान वंश से संबंधित, और मेवाड़ के इतिहास से संबंधित दोस्तों 440 प्रश्न अपन ने वो पढ़ लिए थे। तो दोस्तों अगर आपने ये 440 प्लस 150 प्रश्न नहीं देखे हैं तो आप प्ले लिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको फोल्डर मिल जाएगा राजस्थान का इतिहास प्रश्नोत्तरी के नाम से। तो आप वहाँ जाके सारी की सारी क्लासें हैं वो जरूर देखें और रोजाना हमारे साथ में चलते जाइए। Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।